ओम श्री अनंत कोटी ब्रह्मा अंड नायक राजा धिराज योगी राज पार ब्रह्म श्री सचिदा अनंद समर्सत गुरू साइनात महराज आपकी जय हो। पठन में असमर्त हैं किसी कार्वश नहीं पड़ पार हैं और सभी के लिए ये लाबकारी हो और सभी के चित में उतरें आएए अध्याए तीसरा शुरू करते हैं श्री साही सचरित्र का अध्याए तीन श्री साही बाबा की स्विक्रती आज्या और प्रतिग्या भक्तों को कारे समर्पन बाबा की लिलाएं जोती स्तंब सरूप मात्र प्रेम रोहिला की कथा उनके मदुर अमरुत बदेश ये इसकी हेडिंग से आएए अब में लेसन शुरू करते हैं श्री साही बाबा की स्विक्रती और वचन देना जैसा की गत अध्याय में वरणन किया जा चुका है बाबा ने सचरित्र लिखनी की अनुमती देते हुए कहा कि सचरित लेखन के लिए मेरी पूर्ण अनुमती है तुम अपना मन इस्थिर कर मेरे वचनों में शद्धा रखो और निर्भय होकर करतवे पालन करते रहो यदि मेरी लिलाएं लिखी गई तो अविध्या का नाश होगा तता ध्यान वे भक्ती पुर्वक्ष्वरन करने से देहिक बुद्धी नष्ट होकर भक्ती और प्रेम की तीवर लहर प्रवाहित होगी और जो इन लिलाओं की अधिक गहराई तक खोज करेगा उसे ग्यान रूपी अमुले रत्न की प्राप्ती हो जाएगी इन वचनों को सुनकर हिमाड पंद को अती हर्श हुआ और वे निर्भय हो गए उन्हें द्रण विश्वास हो गया कि अब कारे अवश्य ही सफल होगा बाबा ने शामा की और दिश्टिपात कर कहा जो प्रेम पूर्वक मेरा नाम स्मरन करेगा मैं उसकी समस्त इच्छाएं पूंड कर दूँगा उसकी भक्ती में उत्त्रोत्र वृद्धी होगी जो मेरे चरित्र और प्रत्यों का शद्धा पूर्वक गायन करेगा उसकी मैं हर प्रकार से सदैव सहयता करूँगा जो भक्तगण, हिर्दे और प्राणों से मुझे चाहते हैं उन्हें मेरी कथाएं शुरण कर स्वभावत प्रसनता होगी विश्वास रखो कि जो कोई मेरी लिलाओं का कीर्थन करेगा उसे परम आनंद और चिर संतोष की उपलब्दी हो जाएगी यह मेरा वशिष्ट है जो कोई अनन्ने भाव से मेरी शरण आता है जो शद्धा पूरवक मेरा पूजन निरंतर स्मरण और मेरा ही ध्यान किया करता है उसको मैं मुक्ती परदान कर देता हूँ जो नित्य प्रती मेरा नाम स्मरण और पूजन कर मेरी कथाओं और लिलाओं का प्रेम पूरवक मनन करते हैं ऐसे भक्तों में सांसारिक वासनाएं और अज्ञान रूपी प्रवर्तियां जैस कैसे ठहर सकती हैं मैं उन्हें मृत्यू के मुक्ष से बचा लेता हूँ मेरी कथाएं शर्वन करने से मुक्ती हो जाएगी अते मेरी कथाओं को शर्द्धा पूर्वक सुनो मनन करो सुक और संतोष प्राप्ति का सरल मार्ग ही यही है इसमें शर्वताओं के चित को शान्ती प्राप्त होगी और जब ध्यान प्रगाड और विश्वास द्रण हो जाएगा तब अखंड चैतन्य घंड से अभिन्यता प्राप्त हो जाएगी केवल साई साई के उच्चारन मातर से ही उनके समस्त पाप नष्ट हो जाएगे भिन भिन कारियों की भक्ती को प्रेणा भगवान अपने किसी भक्त को मंदिर, मठ, किसी को नदी के तीर पर घाट बनवाने, किसी को तीर्थ परेटन करने और किसी को भागवत गिर्थन करने एवं भिन भिन कारे करने के प्रेणा देते हैं परंतु उनने मुझे साई सचरित्र लेखन की प्रेणा की किसी भी विद्या का पूर्ण ज्यान ना होने के कारण मैं इस कारे के लिए सर्वता अयोग्य था अत है मुझे इस दुशकर कारे का दुस्सा हस क्यों करना चाहिए शरी साई महराज की यथार्थ जीवनी का वर्णन करने की सामर्थ किसे है उनकी करपा मातर से ही कारे संपुर्ण होना संभव है इसलिए जब मैंने लेखन प्रार्म किया तो बावा ने मेरे अहम को नश्ट कर दिया और उन्हेंने स्वयम अपना चरित रचा अत है इस चरित्र का श्रे उनी को है मुझे नहीं जन्मत ब्रहम्मण होते वे भी मैं दिव्वे चक्षुविहिन था अत है साई सचरित लिखने में सर्वता अयोग्य था परन्तु श्री हरी कृपा से क्या संभव नहीं है मूख भी वाचाल हो जाता है और पंगु भी गिरिवर चड़ जाता है अपनी इच्छा नुसार कारे पूर्ण करने की युक्ती वे ही जाने हार्मोनियम और बंसी को यह अभास कहां कि ध्वनी कैसे प्रसारित हो रही है इसका ज्ञान तो वादक को ही है चंद्रकांत मनी की उत्पत्ती और ज्वारभाटे का रहस्य मनी अत्वा उदधी नहीं वरन्शशी कलाओं के घटने बढ़ने में ही नहीं थै बाबा का चरित्र जोती स्तंब स्वरूप आये समद्र में अनेक स्थानव पर जोती स्तंब इसली बनाय जाते हैं जिससे नाविक चट्टानों और दुरगटनाओं से बच जाए और जहाज को कोई हाने ना पहुँचे इस भावसागर में श्री साइमाब का चरित्र ठीक उप्युक्त भाती ही उप्योगी है वह अमरत से भी अती मधुर और सांसारिक पत्थ को सुगम बनाने वाला है जब वह कानों के द्वारा हिर्दे में प्रवेश करता है तब देहिक बुद्धी नश्ट हो जाती है और हिर्दे में एकत्रित होने से समस्त कुण्शकाएं क लोप हो जाती है अहंकार का विनाश हो जाता है तथा बौधिक आवरन लुप्त होकर ज्ञान प्रगट हो जाता है बाबा की विशुद्ध कीती का वरनन निश्टा पूर्वक शर्वन करने से भक्तों के पाप नश्ट होंगे अता है यह मोक्ष प्राप्ती का भी सरल साधन है सत्युग में शम तथा दम, त्रेता में त्याग, द्वापर में पूजन और कल्युग में भागवत कीतन ही मोक्ष का साधन है यह अंतिम साधन चारों वरनों के लोगों को साध्य भी है अन्य साधन योग, त्याग, ध्यान, धारना, आदी आचरन करने में कठिन है परन्तु चरित्र तता हरी कीर्थन का श्वरण तो अत्यंध ही सुलब है केवल उन पर ध्यान देने की ही अवशक्ता है कथा, श्वरण और कीर्थन से इंद्रियों के स्वाभाप एक विश्या सक्ती नष्ट हो जाती है और भक्त वासना रहित होकर आत्मसाक्षातकार की और अग्रसर हो जाता है इसी फल को प्रदान करने के हेतू उनने सचरित्र की रचना कराई भक्त गर्ण अब सरलता पुर्वक चरित्र का अवलोकन करे और साथ ही उनके मनोहर सरूप का ध्यान कर गुरू और भगवत भक्ती के अधिकारी बने तथा निश्काम होकर आत्मसाक्षातकार को प्राप्त हो साई सचरित्र का सफलता पुर्वक संपूर्ण होना ये साई महिमा ही समझे हमें तो केवल एक निमित मात्र बनाया गया है मात्र प्रेम गाएं का अपने बच्चडे पर प्रेम सर्विदित ही है उसके स्तन सदैव दुग्द से पूर्ण रहते हैं और जब भूखा बच्चडा स्तन की और दौड़ कर आता है तो दुग्द की धारा स्वता प्रवाहित होने लगती है उसी प्रकार माता भी अपने बच्ची की अवशक्ता का पहले से ही ध्यान लगती है और ठीक उसी समय स्तन पान कराती है वेबालक का शिंगार उत्तम ढंग से करती है परंतु बालक को इसका कोई भान नहीं होता बालक के सुन्दर श्रिंगारादी को देखकर माता के हर्ष का परावार नहीं रहता माता का प्रेम विचित्र असाधारन और निस्वार्थ है उसकी कोई उपमा नहीं है ठीक इसी वरकार सद्गुरु का प्रेम और अपने शिश्य पर होता है सद्गुरु का प्रेम अपने शिश्य पर होता है ऐसा ही प्रेम बाबा का मुझ पर था उदारनार्थ वह निम्न प्रकार था सन 1916 में मैंने नौकरी से अवकाश करहन किया जो पेंशन मुझे मिलती थी वह मेरे कुटुम के निर्वाह के लिए अपर्याप्त थी उसी वर्ष की गुरु पूर्णिमा के दीवस में अन्य भक्त्व के साथ श्रिडी गया महां अन्ना चिंचनी करने स्वता ही मेरे लिए बाबा से इस प्रकार प्रात्ना की इनके उपर क करपा करो जो पेंशन इन्हें मिलती है वह निर्वायोग्य नहीं है कुटुम में वृद्धी हो रही है करपया और कोई नोकरी दिला दीजे ताकि इनकी चुनता दूर हो और ये सुक पूर्वक रहे बाबा ने उत्तर दिया कि इन्हें नोकरी मिल जाएगी परंतो अब इन मेरी सेवा में ही आनंद लेना चाहिए इनकी चाये सदेव पूर्ण होंगी इने अपना ध्यान मेरी ओर अकरशित कर अधार्मिक तथा दुष्ट जनों की संगती से दूर रहना चाहिए इने सबसे दया और नमृत्य का परताव और अंतहकर्ण से मेरी उपासना करनी तो नित्यानंद के अधिकारी हो जाएंगे रोहिला की कता यह कता शरी साइं बाबा के समस्त प्राणियों पर समान प्रेम की सूचक है एक समय रोहिला जाती का एक मनश्य शरीडी में आया वह उंचा, पूरा, सुद्रण और सुगटित शरीर का था बाबा के प्रेम से मुगद होकर वह शरीडी में रहने लगा वह आटों पहर अपनी उच और करकश आवाज में कुरान शरीफ के कलमें पढ़ता और अल्लाहू अकबर के नारे लगाता था शरीडी के अधिकांश लोग खेतों में दिन भर काम करने के पश्चाद जब रात्री में घर लोटते तो रोहिला की करकश पुकारे उनका स्वागत करती थी इस कारण उन्हें रात्री में विश्राम ना मिलता था जिससे वे अधिक कष्ट और असुईदे का अनुभव करने लगे कई दिनों तक तो वो मौन रहे परनतु जब कष्ट असहीनी हो गया तब उनने बाबा के समीब जाकर रोहिला को मना कर इस अत उत्पात को रोकनी की प्रात्ना की बाबा ने उन लोगों की इस प्रात्ना पर ध्यान ना दिया इसके विप्रीत गाहमालों को आड़े हातों लेते वे बोले कि वे अपने कारे पर ध्यान दे और रोहिला की और ध्यान ना दे भाबा ने उनसे कहा कि रोहिला की पत्नी बुरे सभाव की है वे रोहिला को तथा मुझे अधिक कष्ट पहुँचाती है परन्तु वे उसके कल्मों के समक्ष उपस्चित होने का सहास करने में असमर्त है और इसी कारण वे शांती और सुख में है यथार्थ में रोहिला की कोई पत्टी ना थी बाबा का संकेत केवल को विचारों की ओर था अन्य विश्यों की अपिक्षा बाबा प्रातना इश अराधना को महत्व देते थे अतहे उनने रोहिला के पक्ष का समर्थन कर ग्रामवासियों को शांती पुर्वक थोड़े समय तक उत्पात सहने को सहन करने का परामश दिया बाबा के मदर अमरत अपदेश एक दिन दोपहर की आरती के पच्चात भक्त गण अपने घरों को लोट रहे थे तब बाबा ने निमलकित आती सुंदर अपदेश दिया तुम चाहे कहीं भी रहो जो इच्छा हो सो करो परंत यह सदेव स्मरन रखो जो कुछ तुम करते हो वे सब मुझे ग्यात है मैं ही समस्त प्राणियों का प्रभू और घट घट में व्यापत हूं मेरे ही उदर में समस्त जड़वे चेतन प्राणी समाई हुए है मैं ही समस्त ब्रमाण का नियंतरन करता हूँ वे संचालक हूँ मैं ही उत्पत्ती स्थिती वे संगहर करता हूँ मेरी भक्ती करने वालों को कोई हानी नहीं पहुचा सकता मेरे ध्यान की उपेक्षा करने वाला माया के पाश में फस जाता है समस्त जन्तू चीटियां तथा दिश्यमान परिवरत मान और स्थाई विश्व मेरी सरूप है इस सुन्दर तथा अम्मूल्य उपदेश को श्वर्ण कर मैंने तुरंत ये दर्मिश्य कर लिया कि अब भविश्य में अपने गुरू के अत्रिक्त अन्य किसी मानव की सेवा ना करूँगा तुझे नौकरी मिल जाएगी बाबा के इन वच्चनों का विचार मेरे मस्तिक्ष्ट में बार बार चक्कर काटने लगा मुझे विचार आने लेगा क्या सचमुच ऐसा घटित होगा भविश्य की घट्नाओं से स्पष्ट है कि बाबा के स्वचन सत्य निकले और मुझे अल्पकाल के लिए सरकारी अल्पकाल के लिए नौकरी मिल गई इसके परश्चात में स्वतंत्र होकर एकचित से जीवन परिंद बाबा की सेवा करता रहा इस अध्याई को समाप्त करने से पूर्व मेरी पाठकों से विनम्र प्रात्ना है कि वे समस्त बाधाएं जैसे आलस्य, निद्रा, मन की चंचलता वे इंद्री आसकती दूर कर और एक चित हो अपना ध्यान बाबा की लिलाओं के और दे और स्वभाविक प्रेम निर्मान कर भक्ती रहस्य को जाने तथा अन्य साधनाओं में व्यर्थ भ्रमित ना हो उन्हें केवल एक ही स्युगम उपाय का पालन करना चाहिए और वो है श्री साइन लिलाओं का श्वरन इससे उनका आज्यान नश्ट होकर मुक्ष का दार खुल दाएगा जिस प्रकार अनेक स्थानों में भ्रमन करतेवे भी लोभी पुरिश अपने गडव वेधन के लिए सतत चंतित रहता है उसी प्रकार श्री साइन को अपने हिर्दे में धारन करो अगले दाए में श्री साइन भामा के श्रीडी आग्मन का वरन होगा श्री सद्गुरु साइनात परनमस्तु शुभं भवतु ओम साइराम